प्रिंस नरूला भडग गए है आईशा खान पे और वो आईशा को काफी लथारते वे मुनवर को सपोर्ट कर रहे हैं क्या है पूरी डीटेल आ ये जानते हैं आपको बता दे कि आईशा खान ने जिस तरह से मुनवर फारुकी के पॉसनल इश्यू को नैशनल टेलिविजन प इनके पॉसनल लाइफ में इतना भूस गई है उसका मतलब पूरा एक्सपोस करने पे तुल गई है तो इन सब को पहले तो मुनवर के जितने विद्वाव फैंस है उन्होंने मुनवर को सपोर्ट किया उनके दोस उनके चाहने वाले आपको बता दे कि मुनवर के लौक अप वो उनको ख़ाए उनको क्लीर करना चाहिए था तुम कोई जज नहीं हो किसी के बार में बोलने के लिए ठीक हैlt हमा अपके साफ नहीं जाने से सौरी मांगाhist ये उसने गिल्टी बिल करी हमेशा आपको बोला ठीक है आपकी बात खतम होगे सलमान सर ने बोला था कि तुम जो करने आई तो काम खतम हो चुका है अगर आप जा चाहती है आप जा सकती है वापस तब भी आप नहीं गए आपकी तब्यात खराब होगी medical issues हुए आप वहां से भी वापस आए फिद्वाराइस घर में और फिर तुम बोलों कि हम फेम के लिए नहीं आए बाबा आप से बड़ा डिप्लोमेटी तो कोई ही ही नहीं गट सबको बोलने के लिए हैस मैं फेम के लिए आई और वो मुझे कम हो गया तो मुझे रगा कि आप में जाने से पहले वह शायद गलत जगह ना चला जाए तो अफिर कर रहे हैं अगर आपके तक गलत हुआ है तो मैं कहता आप कुछ भी करते हैं I'm not against you कि आप कोई एक्शन लें था उसके बाहराने की वेट करके आप एक्शन लेते ना है आप घर पे यही सिचुएशन को है मलब सिचुएशन का फ जाके पहले आपने गलत बोला फिर आप बिल्टू ठीक हो गए आप आपने इसको माफ कर दिया अफिर से वैसे हो गए अगर पताथ भू इतना गलत है और जब आपको अब आपको फिर से इसी हो के सिचुएशन की बिगड़ गई है अब आप इसके बार में फिर गलत बोले अगर मुन्या गलत है तू आप भी गलत होँए अगर मुसा मैंसा कोई गलत करता ऐसाथ एसको बोलते इन, छो से आपके سथे रहते हैं तो मुझे लगत लगता की ठीक है यार, शयद वो हृट हूई है के साथ आपका गेम में रहना भी दिख रह हा है कि आपका गेम में वी जो कुछ भी कहा, क्या उन्होंने सही कहा, जो भी लगता है, कॉमेंट करें, और भी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें, गत्तु कुछ